नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है boat Ultima Chronos smart watch जो हाल ही में लॉन्च हुई है अमेज़न पे और आपको मिलती है टू सेवन डबल नाइन में। ये है कॉलिंग स्मार्ट वॉच और इसमें कॉलिंग रेंज है 10 मीटर, मतलब कि आपके फोन और स्मार्ट वॉच के बीच में 10 मीटर या उससे कम का डिस्टेंस होगा तभी आपकी वॉच में कॉलिंग का फीचर काम करेगा। इसमें है 1.96 इंच का AMOLED display always on feature के साथ और डिस्प्ले की पीक ब्राइटनेस है 650 निट्स। इसके अलावा इस वॉच में है 700 प्लस वर्कआउट मोड या एक्टिव मोड, लाइव स्कोर का फीचर भी दिया गया है, तो आप क्रिकेट और फुटबॉल के लाइव स्कोर को चेक कर पाओगे अपनी वॉच में। वॉच फेस स्टूडियो है, heart rate and S P two monitor, sleep tracking, music and camera control, voice assistant और ये है I P sixty seven water and dust resistant, मतलब कि आप इसे पानी में एक मीटर गहराई तक आधे घंटे के लिए यूज कर पाओगे। तो ये जो स्मार्ट वॉच है दिखने में काफी बढ़िया है, हालांकि ये जो स्टेनलेस स्टील का Straps है इसके कारण जिसकी जो ब्यूटी है और काफी बढ़ जाती है। इसकी जो बॉडी है प्लास्टिक की है, लेकिन इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है सॉलिड फील होती है। साइड में है एक बटन, बटन के ऊपर में बैक में है यहाँ पे माइक और इस साइड में है स्पीकर। बैक की बात करेंगे तो बैक में है टू पिन चार्जिंग स्लॉट और यहाँ पे है एस पी टू और हार्ट रेट सेंसर। हालांकि आपको बॉक्स में स्ट्रैप टूल नहीं मिलता, मतलब कि अगर आपको इस स्ट्रैप के लेंथ को एडजस्ट करना हुआ तो आपको शॉप में जाकर इसे एडजस्ट करना पड़ेगा। बात करते हैं बैटरी और चार्जिंग की, तो आपको इस तरीके से अटैच करके इसे चार्ज करना है। इसमें है टू सिक्सटी एम एच की बैटरी। इसे फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे 90 मिनट, आपको मिलेगा सेवन डेज का बैटरी बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग कैश करोगे तो आपको मिलेगा टू डेज का बैटरी बैकअप। चार्जिंग करने के लिए आप पांच वोल्ट या दस वोल्ट का चार्जिंग अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की बैटरी लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो यूएसबी पोर्ट होता है उससे भी चार्जिंग कर सकते हो। आप अपने पावर बैंक से भी इस स्मार्ट वॉच को चार्ज कर सकते हो। इस स्मार्ट वॉच को फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा बैटरी बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया है, मैं करूंगा इसे स्विच ऑन। तो आपको बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है, जब बोट का लोगो दिखाई देगा तब आपको अपनी उंगली रिलीज कर देनी है। तो स्मार्ट वॉच हो चुकी है स्विच ऑन। अब हम करेंगे इसकी पेयरिंग अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इसे आपको डाउनलोड करना है, जिसका नाम है बोट क्रेस्ट। तो बोट क्रेस्ट इसे आपको डाउनलोड कीजिए। आपको इसे करना है ओपन, स्वाइप कीजिए, फिर कीजिए गेट स्टार्टेड। आपको अपने फोन नंबर को एंटर करना है, बॉक्स में टिक करना है और करना है सेंड ओटीपी। इसके बाद आपके नंबर पे जाएगा एक ओटीपी, आपको उस ओटीपी को एंटर करना है और करना है नेक्स्ट, फिर करना है कंटिन्यू टू पेयरिंग। अपने फोन में ब्लूटूथ को ऑन कीजिए, इसके बाद कीजिए grant permission while using the app, allow, allow. फिर आपको जाना है अल्टीमा में, अल्टीमा पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा अल्टीमा क्रोनोस, आपको इस पे टैप करना है, कंटिन्यू कीजिए। यहाँ पे शो करेगा क्रोनोस, आपको इस पे टैप करना है। तो जो वॉच है सक्सेसफुली पेयर हो चुकी है। फिर आपको करना है get started, disable battery optimization पे टैप कीजिए। इसके बाद कंटिन्यू टू होम पेज।
कॉलिंग का फीचर ऑन हो चुका है, लेकिन नहीं होता है तो आपको इस तरीके से मिलेगा पॉपअप, आपको अलाउ पे टैप करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे कॉल नोटिफिकेशन को ऑन करना है, परमिशन को अलाउ कीजिए। इसके बाद यहाँ पे होगा बोट क्रेस्ट, इसे ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए। एसएमएस नोटिफिकेशन को भी ऑन कीजिए। इसके बाद है ऐप नोटिफिकेशन, इसे भी ऑन कीजिए और यहाँ पे शो करेंगे कई सारे ऐप्स। अब इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है आपके स्मार्ट वॉच में, आपको उन ऐप्स को ऑन करना है इस तरीके से टिक करके। तो जिन किसी ऐप्स को ऑन करोगे उन ऐप्स की नोटिफिकेशन आपको शो करेंगी आपकी स्मार्ट वॉच में। फिर आपको करना है सेव चेंजेस, ओके। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो इस तरीके से आपको मिलेगा कॉल का प्रीव्यू, कॉन्टैक्ट का नाम नंबर शो होगा। आपको मिलेंगे यहाँ पे तीन ऑप्शन, इस कॉल को एक्सेप्ट करने का, रिजेक्ट करने का और रिप्लाई को सेंड करने का। आपकी वॉच में बजेगी Ringtone और आपकी वॉच में होगा Vibration. आप इस Vibration Ringtone को म्यूट कर सकते हो, आपको बटन पे प्रेस करना है इस तरीके से। तो अगर आप रिप्लाई पे टैप करोगे तो आपको शो करेंगे वो पांच रिप्लाई जो आपने सेट किए हैं आपके ऐप में। अगर आपको इनमें से किसी को भी सेंड करना हुआ तो आपको इस पर टैप करना है, सामने वाले को जाएगा मैसेज और आपका कॉल हो जाएगा कट। अगर आपने कॉल को एक्सेप्ट कर लिया तो आपको यहाँ पे मिलेंगे चार ऑप्शंस। ये है कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट करने का टॉगल, तो आप यहाँ से कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हो। इसके बाद है माइक को म्यूट करने का ऑप्शन, तो अगर आप माइक को म्यूट करोगे तो सामने वाले को आपकी आवाज नहीं जाएगी। यह है कॉल को स्विच करने का ऑप्शन, तो जो कॉल है अब चल रहा है वॉच में, अगर आप चाहते हो कॉल हो जाए स्विच आपके फोन में तो आपको इस पर टैप करना है। अब जो कॉल है जा चुका है फोन में, अगर आपको वापस स्विच करना है अपनी वॉच में तो आपको इस पर टैप करना है। इस तरीके से आप कॉल को स्विच कर पाओगे, watch to phone, phone to watch. और यह है कॉल को एंड करने का ऑप्शन। अगर आपको अपनी वॉच में कॉल को रिसीव नहीं करना है तो आप अपनी वॉच में कॉल के फीचर को ऑफ भी कर सकते हो। आपको जाना है अपने फोन के बीटी सेटिंग्स में, बी पे लॉन्ग टैप कीजिए और यहाँ पे होगा क्रोनोस, आपको इस पे टैप करना है। इसके बाद अगर आपको कोई भी कॉल आएगा तो अब आप उससे अपनी वॉच में रिसीव नहीं कर पाओगे, हालांकि आपको मिलेगा कॉल का रिमाइंडर इस तरीके से। तो आपको यहाँ पे शो करेगा कॉन्टैक्ट का नाम है नंबर। आपको फिर से मिलेंगे तीन ऑप्शन, कट करने का, इसे यहाँ से म्यूट करने का, इसे आप म्यूट कर सकते हो, और ये है रिप्लाई सेंड करने का ऑप्शन। हालांकि आप अपनी वॉच से इस कॉल को रिसीव नहीं कर पाओगे। अगर आपको अपनी वॉच में कॉल को रिसीव करना है तो इस पर टैप कीजिए क्रोनोस पे, ये हो जाएगी कनेक्टेड। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी एसएमएस आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो एसएमएस आ चुका है, इस तरीके से आपको मिलेगा एसएमएस का प्रीव्यू। जब एसएमएस आता है तब आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन होता है और वॉच करती वाइब्रेट। अगर आपने इसे देखना मिस कर दिया तो जाइए होम पेज पे, कीजिए दो बार राइट में स्वाइप इस तरीके से, और यहाँ पे शो करेंगे आपके मैसेज। आपको जिसे ओपन करना है उस पर टैप कीजिए, कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर, और यहाँ पे टाइम शो होगा और ये है मैसेज का कंटेंट। हिंदी फॉन्ट और इमोजी सपोर्ट नहीं करते, और आप देख पाओगे इस तरीके से छह से सात लाइन एसएमएस के लिए, और आप चाहो तो इसे यहाँ से रिमूव भी कर पाओगे डिलीट के आइकन पे टैप करके। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप टेक्स्ट आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में।
तो व्हाट्सएप से टेक्स्ट आ चुका है। इस तरीके से आपको मिलेगा व्हाट्सएप का प्रीव्यू, कॉन्टैक्ट का नाम है नंबर और यह टाइम और मैसेज का कंटेंट। आप इस तरीके से उसे रीड कर पाओगे। यहाँ पे देखना मिस कर दिया तो जाइए होम पेज पे, दो बार कीजिए स्वाइप इस तरीके से और यह है मैसेज का कंटेंट, टैप करके आप उसे रीड कर पाओगे। यहाँ पे भी छह से सात लाइन शो की जाएगी। यहाँ पे एक साथ आप देख पाओगे अपने पिछले पंद्रह मैसेज को और अगर आप चाहो तो सभी को एक साथ क्लियर कर सकते हो। नीचे आपको मिलेगा क्लियर ऑल का बटन। तो सबसे पहले आपको जाना है माई वॉच के टैब पे और यहाँ पे होगा वॉच फेस को चेंज करने का ऑप्शन, तो आपको इस पे टैप करना है। यहाँ पे है टोटल 114 वॉच फेसेस और यहाँ पे दिए गए हैं अलग अलग कैटेगरीज। आपको जिस वॉच फेस को डाउनलोड करना है आपको इस पर टैप करना है। मान लेते हैं मुझे डाउनलोड करना है ऑल में से इस वॉच फेस को, तो मैं इस पे टैप करूंगा इस तरीके से और करूंगा अपडेट ऑन वॉच। इस तरीके से आप किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। जो वॉच फेस है अप्लाई हो चुका है, आप देख सकते हो। आपको करना है ओके। आप अपनी खुद के फोटो भी सेट कर सकते हो वॉच फेस पे, तो आपको जाना है माई क्रिएशन में, उस पर टैप कीजिए, क्रिएट वॉच फेस पे टैप कीजिए, बैकग्राउंड पे टैप करके आपको गैलरी को ओपन करना है। जिस किसी फोटो का आपको सेट करना है आपको उस फोटो पे टैप करना है। मुझे सेट करनी है ये फोटो, तो मैं इस पे टैप करूंगा। फिर आप इसे कर सकते हो रोटेट, इसके अलावा आप इसे मिरर भी कर सकते हो यहाँ से। फिर कीजिए सेव। टाइम पे टैप करके आप दो तरीके से टाइम फॉर्मेट को शो कर सकते हो। एक तो होता है डिजिटल जो शो कर रहा है, एक होता है एनालॉग। डिजिटल में भी आप जो फॉन्ट स्टाइल है उसे चेंज कर सकते हो। इसके अलावा जो फॉर्मेट है टाइम का उसे भी चेंज कर सकते हो और जो फॉन्ट साइज है उसे भी चेंज कर सकते हो और फॉन्ट का जो कलर है उसे भी आप चेंज कर सकते हो। फिर आपको टिक पे टैप करना है। इस तरीके से आपको टाइम शो करेगा और आप इस टाइम को अपने हिसाब से जहां पे चाहे वहां पे प्लेस कर सकते हो फ्रीली इस तरीके से। अगर आपको किसी भी एलिमेंट को रिमूव करना हुआ तो आपको उस पर टैप करके जो डिलीट का आइकन होगा उस पर टैप करना है रिमूव करने के लिए। हम अब सेट करेंगे यहाँ पे एनालॉग और यहाँ पे है अलग अलग स्टाइल। आपको जो स्टाइल रखनी है एनालॉग के लिए उस पर टैप कीजिए, टिक कीजिए। यहाँ पे आपको इस तरीके से एनालॉग क्लॉक स्टाइल शो किया जाएगा। फिर यहाँ पे जो सभी एलिमेंट्स है आप उन सभी एलिमेंट्स को शो कर सकते हो अपनी वॉच फेस पे, जैसे कि date, steps, distance, calorie, heart rate, battery. मैं यहाँ पे शो करूंगा डेट, स्टेप्स और बैटरी। तो आपको डेट पे टैप करना है। आप फॉन्ट स्टाइल को चूज कर सकते हो यहाँ से। इसके अलावा जो फॉर्मेट है डेट का उसे भी चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। फॉन्ट की स्टाइल चूज कीजिए, कलर चूज कीजिए, टिक कीजिए। इस तरीके से आपको डेट शो की जाएगी। आप इसे प्लेस कर सकते हो अपने हिसाब से जहां पे चाहे वहां पे। फिर अब मैं यहाँ पे स्टेप्स और बैटरी लेवल शो करूंगा, तो आप स्टेप्स को इनेबल कर सकते हो। तो आपको जो फोन की स्टाइल है उसे चेंज करना है, साइज को, इसके अलावा फोन के कलर को। फिर आपको टिक पे टैप करना है। इस तरीके से आपको शो करेंगे ये स्टेप्स, आप देख पा रहे हो। इसके बाद बैटरी के लिए बैटरी पे टैप कीजिए, फिर आपको कलर चूज करना है बैटरी के लिए। इसके अलावा फोन स्टाइल और यहाँ पे फोन साइज, टिक पे टैप कीजिए। इस तरीके से आपको शो किया जाएगा बैटरी लेवल। आप इस जहाँ पे चाहे वहाँ पे प्लेस कर सकते हो अपने हिसाब से। फिर आपको करना है सेव, अप्लाई now.
इस तरीके से आप अपने किसी भी फोटो को काफी अच्छे से कस्टमाइज करके उसे अप्लाई कर सकते हो अपने वॉच फेस पे। तो जो फोटो है सेट हो चुकी है, आप देख सकते हो। ओके कीजिए। आप अपनी वॉच में एक साथ पांच वॉच फेस को प्लेस कर सकते हो। हालांकि पहले चार वॉच फेस फिक्स होते हैं, आप उन्हें चेंज नहीं कर सकते। जो आखिरी वाला होता है फिफ्थ वॉच फेस, बस आप उसी को चेंज कर पाओगे। आप अपनी वॉच से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो। आपको वॉच फेस पे लॉन्ग टैप करना है और फिर ऐसे स्वाइप करना है। इनके बीच में स्विच करने के लिए, सेट करने के लिए टैप कीजिए। इसके बाद है वॉच सेटिंग्स, तो आपको इस पे टैप करना है। सबसे पहले है वॉच फीचर्स, टैप कीजिए। इसमें सबसे पहले है ऑटो मॉनिटरिंग हार्ट रेट, मतलब कि ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजरमेंट। तो अगर आपने इसे ऑन किया है और मान लेते हैं आपने टाइमर सेट किया है थर्टी मिनट, मतलब कि अब आपकी वॉच में हर आधे घंटे के बाद हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होता रहेगा। टाइमर आप जितना कम रखोगे उतना कम बैटरी बैकअप आपको मिलेगा आपकी वॉच में। अगर आपको बैटरी बैकअप बढ़िया चाहिए तो आपको सेट करना है सिक्सटी मिनट पे, या आप इसे ऑफ भी कर सकते हो। ऑफ करने का मतलब है कि अब आपकी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर नहीं होगा। हालांकि आप जब चाहे तब अपनी वॉच में बड़ी आसानी से हार्ट रेट मेजर कर सकते हो मैन्युअली। आपको करना है सेव, ओके। आगे है अलार्म। आप जो अलार्म है अपने ऐप से भी सेट कर सकते हो, हालांकि हम सेट करेंगे अपने वॉच के जरिए। इसके बाद है सेडेंटरी रिमाइंडर। तो अगर आप एक घंटे के लिए बिना किसी एक्टिविटी के ऐसे ही बैठे हो आइडली, एक घंटे के दौरान ना आप चले ना आप उठे, तो आपको हर घंटे आएगा आपकी वॉच में एक अलर्ट कि अब आपको चलना चाहिए, उठना चाहिए। तो अगर आप ऐसा रिमाइंडर चाहते हो अपनी वॉच में तो आपको इसे ऑन करना है और यहाँ पे start time end time set करना है। जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान आपकी वॉच में ये रिमाइंडर आएगा। आपको फिर करना है सेव, ओके। इसके बाद है कस्टम रिमाइंडर और इसमें आपको मिलेंगे कई सारे रिमाइंडर, जैसे कि medicine reminder, drink water reminder, meeting reminder, hand wash reminder और अदर रिमाइंडर, मतलब कि दवाई का रिमाइंडर है, हाथ धोने का रिमाइंडर है, पानी पीने का रिमाइंडर है। मान लेते हैं आपको पानी पीने का रिमाइंडर सेट करना है तो आपको ड्रिंक वाटर पे टैप करना है और यहाँ पे आपको टाइमर सेट करना है। मान लेते हैं मुझे हर दो घंटे पानी पीना है तो आपको सेट करना है टू our. जैसे कि मैं चाहता हूँ मुझे सुबह के नौ से लेकर रात के नौ बजे तक हर दो घंटे पानी पीने का रिमाइंडर आए, तो मैं यहाँ पे टाइम सेट करूंगा सुबह नौ से लेकर रात के नौ बजे तक। इस तरीके से आपको यहाँ पे करना है ट्वेंटी वन, मतलब कि नौ बजे का टाइम। कौन से कौन से दिन को आपको पानी पीने का रिमाइंडर चाहिए तो आपको उन दिन को चूज करना है। फिर आपको करना है सेट रिमाइंडर, ओके। इस तरीके से आप अलग अलग रिमाइंडर को ऐड कर पाओगे आपकी वॉच में। आगे है Nudges, तो अगर आपको Nudges को ऑन करना है तो इसे ऑन कीजिए और अगर आपको चाहिए Vibration तो इसे भी ऑन कीजिए। इसका मतलब क्या होगा, आपने जो भी सेट किया होगा गोल, जैसे कि आपका डेली गोल कितना है, रोज आप चलना चाहते हो पांच हजार स्टेप्स, तो अगर आपके फाइव थाउजेंड स्टेप्स कंप्लीट नहीं हुए हैं तो आपको मिलेगा Nudges, मतलब कि Vibration होगा आपकी वॉच में कि आपका जो गोल है इनकम्प्लीट है, उसे कंप्लीट करना चाहिए। इस तरीके से आपको मिलेगा Nudges। तो आपको अगर करना है इसे तो सेव पे टैप कीजिए, ओके कीजिए। इसके बाद है बीटी कॉलिंग, तो आपको इस पे टैप करना है और यहाँ पे वॉच कनेक्टेड, हमने कॉलिंग के फीचर को पहले ही ऑन कर दिया है, लेकिन अगर यहाँ पे शो करता है डिसकनेक्टेड तो आपको इस पे टैप करना है और यहाँ पे शो करेगा क्रोनोस, आपको इस पर टैप करके करना है पेयर। उसके बाद आपके वॉच में कॉलिंग का फीचर ऑन हो जाएगा। फिर इसके बाद है your contacts, तो आपके 20 कॉन्टैक्ट्स आप ऐड कर पाओगे अपनी वॉच में, तो आपको इस पर टैप करना है। Add Contacts पे टैप कीजिए। आपको जिस किसी कॉन्टैक्ट्स को ऐड करना है उसके सामने बॉक्स होगा, उसमें आपको टिक करना है इस तरीके से। तो मैंने कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर दिया है। फिर आपको करना है सेव, ओके। अगर आपको इनमें से किसी भी कॉन्टैक्ट्स को रिमूव करना हुआ तो बिन के आइकन पे टैप कीजिए। अगर आपको ऐड करना हुआ किसी और कॉन्टैक्ट्स को तो ऐड पे टैप कीजिए। सेव करने के लिए बैक जाइए। आगे है Find My Watch, तो आप इस फीचर के जरिए अपनी वॉच को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपनी वॉच को कहीं पे रख दिया है, आपको नहीं मिल रही है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपकी वॉच में होंगी दो चीजें। आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा और आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट पंद्रह सेकंड के लिए। तो आपको करना है Find My Watch पे टैप। स्टॉप करने के लिए स्टॉप पे टैप कीजिए। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। Weather Settings, अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में आपके लोकेशन का वेदर शो करे तो आपको इसे ऑन करना है, इसे मैट्रिक पे सेट करना है। फिर लोकेशन परमिशन पे टैप कीजिए, अलाउ कीजिए, ओके कीजिए, परमिशन पे टैप कीजिए, लोकेशन, और आपको करना है अलाउ ऑल द टाइम. फिर बैक जाइए, सेव चेंजेस, ओके। इसके बाद नोटिफिकेशन जो हम पहले ही ऑन कर चुके हैं। बैक जाओगे तो आगे है Watch Control, टैप कीजिए। सबसे पहले है DND, तो आप यहाँ से DND को ऑन कर सकते हो दो तरीके से। अगर आप DND ऑन करोगे तो ये ऑल द टाइम ऑन रहेगा, मतलब कि जब तक कि आप इसे ऑफ नहीं करोगे तब तक DND ऑफ नहीं होगा। और DND ऑन करोगे मतलब कि आपकी वॉच में कोई भी मैसेज या कॉल शो नहीं करेंगे। अगर आपको इसे सेट करना है टाइम के हिसाब से तो आपको शेड्यूल पे ऑन करना है। टाइम सेट कीजिए, जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान आपकी वॉच में DND काम करेगा। इसके बाद है क्विक रिप्लाई, तो आपकी वॉच में जब भी कोई कॉल या एसएमएस आएगा तो उसके लिए आप सेंड कर पाओगे रिप्लाई को, तो आपको इस पर टैप करना है। इसे ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, ओके कीजिए। परमिशन पे टैप करके आपको एसएमएस को ऑन करना है, एसएमएस अलाउ कीजिए, बैक जाइए, फिर से इसे ऑन कीजिए और यहाँ पे है मैनेज क्विक रिप्लाई, टैप कीजिए। आप यहाँ पे मैक्सिमम पांच रिप्लाई को ऐड कर पाओगे, पहले से हालांकि ऐड किए गए हैं। हालांकि अगर आपको इनमें से किसी को एडिट करना हुआ तो आपको पेंसिल के आइकन पे टैप करना है, फिर आप इसे इरेज करके अपने हिसाब से कोई भी रिप्लाई ऐड कर पाओगे। मैक्सिमम यहाँ पे सपोर्ट करेंगे 60 कैरेक्टर्स। जैसे कि मुझे ऐड करना है I will call you in 10 minutes, इस तरीके से आप कोई भी रिप्लाई ऐड कर पाओगे अपने हिसाब से। फिर करना है सेव और फिर कीजिए सेव, ओके। इसके बाद भी करना है आपको सेव, ओके। फिर यहाँ पे है बैटरी सेवर के लिए जानकारी, तो इसमें आपको मिलते हैं दो मोड बैटरी सेवर के लिए, एक होता है स्टैंडर्ड, एक होता है एडवांस। हालांकि आप किसी भी बैटरी सेवर मोड को यहाँ से ऑन ऑफ नहीं कर सकते, आप वहां से ही उसे ऑन ऑफ कर पाओगे। हालांकि यहाँ पे जानकारी दी गई है कि अगर आप किसी भी बैटरी सेवर मोड को ऑन करोगे तो कौन कौन से चेंजेस आपकी वॉच में किए जाएंगे।
आगे है वेकअप जेस्चर, मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर। जब भी आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ होता है, अगर आपको इसे ऑन करना हुआ तो आपको अपनी वॉच को ऊपर की ओर रेस्ट करना है, आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। तो आप इसे दो तरीके से यूज कर सकते हो। एक तो शेड्यूल के हिसाब से टाइम सेट करोगे, उस टाइम के दौरान ये फीचर काम करेगा। अगर आपको इसे हमेशा के लिए यूज करना है तो सेट कीजिए पहले पे, मतलब कि हमेशा के लिए रेस्ट वेक का फीचर काम करेगा। फिर करिए सेव। डिस्टेंस आपको किलोमीटर पे ही सेट करना है। और ये है टाइम फॉर्मेट। आप अपनी वॉच में टाइम को सेट नहीं कर सकते, जो टाइम आपके फोन में शो कर रहा है वही टाइम आपकी वॉच में भी शो करेगा। हालांकि आप जो टाइम फॉर्मेट है उसे चेंज कर सकते हो। यहाँ पे है दो ऑप्शन, ट्वेल्व आवर और ट्वेंटी फोर आवर। आपको जो टाइम फॉर्मेट सेट करना है उस पर सिलेक्शन कीजिए, फिर कीजिए ओके। बैक जाओगे तो फिर यहाँ पे है सिस्टम सेटिंग्स और इसमें है लिंक्ड एप्लीकेशन और यहाँ पे आपको मिलेगा ऑप्शन Google Fit का, मतलब कि इस बोट क्रेस्ट ऐप में आपका जो भी एक्टिविटी और हेल्थ डेटा है उसे अगर आप सिंक करना चाहते हो आपके गूगल अकाउंट के साथ तो आपको टैप करके करना है कनेक्ट टू Google Fit. अब बात करते हैं फिटनेस के पेज की, तो आपको फिटनेस पे टैप करना है। तो यहाँ पे आपको शो करेगा आपका आज का एक्टिविटी डेटा और आप यहाँ से डेट को भी चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे शो करेंगे आपके स्टेप्स, आपका स्लीप डेटा। अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में आपका स्लीप डेटा मेजर हो तो आपको अपनी वॉच को सोने के दौरान पहने रखना है। और आप अपनी वॉच में जो भी वाइटल मेजर करोगे, जैसे कि आपका हार्ट रेट, एसपीओ और स्ट्रेस, तो आपको शो करेगा यहाँ पे वाइटल डिटेल में, जैसे कि ये है heart rate, sleep data, SpO2 और स्ट्रेस लेवल। आप इन डेटा को अलग अलग डेट के हिसाब से भी चेक कर सकते हो, डेट को चेंज करके। और आप जो भी वर्कआउट करोगे आपकी स्मार्ट वॉच में, अगर आपको उस वर्कआउट का डेटा देखना हुआ तो जाना है फिटनेस में और यहाँ पे होगा एक्टिविटी हिस्ट्री, टैप कीजिए, आपके सारे वर्कआउट यहाँ पे शो करेंगे। My watch में अगर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे शो किया गया है कि आपको किस तरीके से 700 प्लस एक्टिविटी को ऐड करना है, तो आपको टैप करना है, डन कीजिए। यहाँ पे शो करते हैं 20 वर्कआउट मोड और आपकी वॉच में भी शो करेंगे यही सेम 20 वर्कआउट मोड। हालांकि यहाँ से आप किसी को भी रिप्लेस कर सकते हो, तो आपको रिप्लेस वॉच एक्टिविटीज पे टैप करना है। मान लेते हैं आपको हाइकिंग के प्लेस पे ऐड करना है किसी और एक्टिविटी को, तो आपको हाइकिंग पे टैप करना है और यहाँ पे आपको मिलेंगे अलग अलग कैटेगरी। आपको कैटेगरी को ओपन करना है, जैसे कि स्पोर्ट्स में, तो स्पोर्ट्स को ओपन कीजिए। आपको जिस स्पोर्ट्स को ऐड करना है उस पर टैप कीजिए, जैसे कि मुझे ऐड करना है बॉलिंग क्रिकेट, टैप कीजिए, ओके कीजिए। तो आप जाओगे एक्टिविटी में तो आप देखोगे अब आपको जो 20 वर्कआउट है उसमें जो हमने ऐड किया है बॉलिंग वाला वो शो करेगा। ये रहा स्पोर्ट्स में। तो आपके पास है 700 प्लस ऑप्शंस, लेकिन आप ऐड कर पाओगे एक साथ केवल 20 वर्कआउट मोड को आपकी वॉच में। सेव करने के लिए बैक जाइए और अगर आपको अपनी वॉच में क्रिकेट और फुटबॉल के लाइव स्कोर को देखना हुआ तो आपको स्पोर्ट्स स्कोर पे टैप करके सबसे पहले इसे इनेबल करना है, तो करेंगे हम enable now. Enable score push to watch पे ऑन कीजिए। इसके बाद आपको ओके करना है, Vibration को भी ऑन करना है तो ऑन कीजिए और यहाँ पे करिए व्यू सेटिंग्स, Vibration को ऑन कीजिए।
ओके, व्यू सेटिंग्स पे टैप कीजिए फिर से। फिर आपको करना है यहाँ पे चूज गेम, क्रिकेट और फुटबॉल। क्रिकेट में आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, टी ट्वेंटी, ओडीआई। तो टी ट्वेंटी में आपको रन कितने टाइम के बाद अपडेट करना है, तो यहाँ पे टाइमर दिए गए अलग अलग, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। फिर आपको गेट स्कोर अपडेट पे टैप करना है। ओडीआई के लिए भी आप सेट कर सकते हो टाइम इंटरवल। फुटबॉल के स्कोर को भी आप इनेबल कर सकते हो टैप करके यहाँ पे गेट स्कोर अपडेट एस कीजिए। ओके, तो आज कौन कौन सी मैचेस प्ले हो रही है यहाँ पे शो किया जाएगा। फिर आप टैप करके उसे इनेबल कर सकते हो, उसी मैच का स्कोर शो करेगा आपकी वॉच में। हालांकि आप एट ए टाइम फुटबॉल या क्रिकेट दोनों में से एक ही स्पोर्ट्स के स्कोर को देख पाओगे। अगर आपको केवल क्रिकेट का ही स्कोर देखना हुआ तो सेटिंग्स पे टैप कीजिए और यहाँ पे आपको क्रिकेट को ऑन करना है गेट स्कोर अपडेट पे टैप करके एस कीजिए। तो हमने इस ऐप के जरिए अपनी स्मार्ट वॉच को सेटअप कर लिया है। अब हम देखते हैं आपको वॉच को कैसे यूज करना है। इस वॉच में आपको मिलती है एक बटन जिसके है फोर फंक्शंस। तो आपकी वॉच में अगर डिस्प्ले ऑफ होता है तो उसे ऑन करने के लिए आपको इस पे प्रेस करना है, डिस्प्ले ऑन हो जाएगा इस तरीके से। होम पेज पे होते हुए अगर आप इस पे प्रेस करोगे तो आप एक्सेस कर पाओगे मेन मेनू को। ये है मेन मेनू। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको बैक जाना हुआ स्टेप बाय स्टेप तो आपको इस पे प्रेस करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। स्टेप बाय स्टेप बैक जाने का और एक तरीका है, आपको इस तरीके से स्वाइप राइट करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। और अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, इस वॉच को स्विच ऑफ करने के लिए और इसे रिस्टार्ट करने के लिए। होम पेज पर अगर आप करोगे स्वाइप अप तो आपको मिलेगा Live Sports Score. तो आपने अगर क्रिकेट या फुटबॉल को इनेबल किया होगा तो उसका स्कोर आपको यहाँ पे शो करेगा। होम पेज पर अगर आप करोगे स्वाइप डाउन तो आपको मिलेगा Control Center, ऊपर में बैटरी लेवल, डेट और डैश शो किया जाएगा। सबसे पहले है DND को ऑन ऑफ करने का टोगल, तो आप वन टैप में DND को ऑन ऑफ कर सकते हो यहाँ से। फिर ये है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑन ऑफ करने का टोगल, तो आप यहाँ से वन टैप में उसे ऑन ऑफ कर पाओगे। फिर ये ब्राइटनेस को एडजस्ट करने का टोगल, तो आप यहाँ से ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो स्लाइड करके इस तरीके से। फिर ये है बैटरी सेवर मोड, तो आप यहाँ से इसे ऑन ऑफ कर सकते हो। अगर आपने इसे ऑन कर दिया तो आपकी वॉच में होंगी ये छह चीजें। रेस्ट वेक का फीचर काम नहीं करेगा, AOD ऑफ हो जाएगा, ऑटोमेटिक हार्ट रेट अगर आपने ऑन किया होगा तो वो भी ऑफ हो जाएगा, ब्राइटनेस सबसे कम लेवल पे सेट की जाएगी, Vibration ऑफ हो जाएगा और स्क्रीन टाइम आउट सेट हो जाएगा पांच सेकंड के लिए। तो बैटरी को सेव करने के लिए आप अपनी वॉच में इस फीचर को ऑन कर सकते हो। हालांकि अभी मैं फिलहाल इसे ऑफ करूंगा। फ्री है कॉलिंग का फीचर, तो आपको इस पर टैप करना है। आपको यहाँ पे मिलेंगे तीन ऑप्शन। पहला है डायलर, तो आप यहाँ से किसी भी नंबर को डायल करके कॉल कर सकते हो बड़ी आसानी से। इसके बाद है फोन बुक, तो जो भी आपने कॉन्टैक्ट्स ऐड किए आपके ऐप में यहाँ पे शो करेंगे वो सारे कॉन्टैक्ट्स। अगर आपको इनमें से किसी भी कॉन्टैक्ट्स को कॉल करना हो तो आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए। और ये है कॉल हिस्ट्री, तो आपके जो भी कॉल्स होंगे आपके पिछले कॉल्स यहाँ पे शो करेंगे। आप इस तरीके से उन्हें देख पाओगे डेट टाइम के साथ। अगर आपको फिर से उसे कॉल करना हो तो आपको उस पर टैप करना है फिर से कॉल करने के लिए।
हालांकि आप अपनी रिसेंट कॉल्स को यहाँ से क्लियर नहीं कर सकते, क्लियर करने का कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया है। फिर ये है Silent Mode, तो अगर आप इसे ऑन करोगे तो जब भी कोई कॉल आएगा आपकी वॉच में तो आपकी वॉच में Ringtone नहीं बजेगी। फिर ये है Raise to Wake का फीचर, तो आप Raise to Wake के फीचर को यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो वन टैप में। इसके बाद है सेटिंग्स और ये है Bedtime Mode. अगर आप Bedtime Mode को ऑन करोगे तो आपकी वॉच में होंगी इतनी सारी चीजें। DND मोड और Silent Mode ऑन हो जाएगा और Raise to Wake का फीचर काम नहीं करेगा अगर आप इस मोड को ऑन करोगे तो। तो जब आप सोते हो तब आप इसे यूज कर सकते हो, इसलिए इसे कहते हैं Bedtime Mode. अब बात करते हैं सेटिंग्स की, तो इसमें सबसे पहले है वॉच फेस। आप यहाँ से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो, स्वाइप करके सेट करने के लिए टैप कीजिए। फिर है स्क्रीन स्लीप, तो यहाँ पे ऑप्शन है पांच सेकंड से लेकर ट्वेंटी सेकंड। तो मान लेते मैंने सेट किया है पांच सेकंड पे, इसका मतलब क्या होता है, तो अगर मेरी वॉच में डिस्प्ले ऑफ हो जाता है और अगर मैं उसे ऑन करूंगा तो वो पांच सेकंड के लिए ऑन रहेगा, उसके बाद ऑफ हो जाएगा। इसे कहते हैं स्क्रीन टाइम आउट। फिर ये है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर, तो आपको अगर ऑन करना है तो इसे ऑन कीजिए। फिर आपको यहाँ पे मिलेंगे तीन ऑप्शन, मतलब कि आपको कौन सी स्टाइल चूज करनी है। तो यहाँ पे है एनालॉग, डिजिटल और फॉलो वॉच फेस। अगर आप सेट करोगे एनालॉग पे तो आपको इस तरीके से मिलेगा एनालॉग डायल आपकी वॉच में हमेशा के लिए। जब भी आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ होगा तब आपको मिलेगा इस तरीके से AOD का फीचर। अगर आप सेट करोगे डिजिटल पे तो आपको मिलेगा इस तरीके से AOD का डायल। और अगर आप सेट करोगे फॉलो वॉच फेस पे तो जो वॉच फेस आपने सेट किया है, जैसे कि आप देख पा रहे हो ये वॉच फेस हमने सेट किया है, तो यहाँ पे जो स्टाइल में टाइम शो कर रहा है वही टाइम आपको शो करेगा AOD पे। आप देखोगे अब AOD पे उसी फॉन्ट स्टाइल में उसी साइज में टाइम शो करेगा। अगर मैं सेट करूंगा इस वॉच फेस को तो इस वॉच फेस में जिस तरीके से टाइम शो कर रहा है उस तरीके से टाइम शो करेगा अब AOD पे। तो इसे कहते हैं फॉलो वॉच फेस। तो वॉच फेस पे जिस स्टाइल में टाइम शो कर रहा है उसी स्टाइल में टाइम शो करेगा डायल पे भी, AOD पे भी। और आपको यहाँ पे मिलेगा Raise to Wake का फीचर, तो इसमें है दो ऑप्शन। तो अगर आप रेस टू करोगे तो क्या ऑन होना चाहिए, AOD या फिर वॉच फेस। तो मान लेते हैं मैंने अब सेट किया है AOD पे, तो मैंने अगर डिस्प्ले को ऑन किया इस तरीके से तो आप देखोगे AOD ही शो करेगा, वॉच फेस ओपन नहीं होगा। तो अगर आप चाहते हो डिस्प्ले ऑन हो जाए तो आपको सेट करना है वॉच फेस पे। तो हम जाएंगे AOD में रेस टू और वॉच फेस। तो मान लेते हैं मेरी वॉच में AOD on है, अगर मैं इसे में Raise to Wake करूंगा तो मेरी वॉच में ओपन होगा डिस्प्ले, इस तरीके से आप देख सकते हो। तो आपको करना है अपनी वॉच को Raise to Wake. फिर आगे है Ringtone, तो यहाँ पे आपको मिलते हैं तीन ऑप्शन। पहले है Silent Mode, तो आप यहाँ से भी म्यूट मोड को ऑन ऑफ कर सकते हो। फिर है Ringtone, तो यहाँ पे आपको मिलते हैं दो Ringtone, एक होता है काम, एक होता है ड्रीम। जो सेट करना है सेट कीजिए। और इसके बाद है Ringtone वॉल्यूम, तो कोई भी कॉल आएगा तो Ringtone कितने वॉल्यूम पे बजनी चाहिए, तो आप यहाँ से Ringtone के वॉल्यूम को चेंज कर सकते हो इस तरीके से टैप करके।
फिर है Wake Gesture, मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर, तो आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। इसके अलावा आप इसे इससे टाइम के हिसाब से भी यूज कर सकते हो, टाइम आपको यहाँ पे सेट करना है। फिर है Vibration, तो आपको यहाँ पे मिलते हैं तीन ऑप्शन, स्ट्रॉन्ग, सॉफ्ट और नन। नन मतलब अगर आपको Vibration नहीं चाहिए अपनी वॉच में। फिर है DND, तो आप यहाँ से भी इसे ऑन ऑफ कर सकते हो। इसके अलावा आप इसे टाइम के हिसाब से भी यूज कर सकते हो, आपको टाइम यहाँ पे सेट करना है, start time, end time. Bed time mode आप इसे भी यहाँ से ऑन ऑफ कर पाओगे। इसके अलावा आप, अगर आपको इसे टाइम के हिसाब से यूज करना है तो करिए शेड्यूल और टाइम सेट कीजिए, स्टार्ट टाइम एंड टाइम। फिर है ऐप व्यू, तो यहाँ पे आपको मिलते हैं दो मेनू स्टाइल। एक होता है लिस्ट व्यू, मतलब कि आपका जो मेन मेनू है इस तरीके से शो करेगा, इसे कहते हैं लिस्ट व्यू। अगर आप इसे चेंज करोगे ग्रिड व्यू पे तो इस तरीके से आपका मेन मेनू शो करेगा, इसे कहते हैं ग्रिड व्यू। फिर है बैटरी सेवर मोड, आप यहाँ से भी इसे ऑन ऑफ कर पाओगे, लेकिन यहाँ पे आपको मिलते हैं दो ऑप्शन, एक तो स्टैंडर्ड या फिर एडवांस, तो आप अपने हिसाब से इसे ऑन कर पाओगे। स्टैंडर्ड और एडवांस का मतलब क्या होता है हम देख चुके हैं, आपको ऐप में मिलता है ये ऑप्शन, यहाँ पे Watch Control में, बैटरी सेवर में, और यहाँ पे है स्टैंडर्ड और एडवांस। तो इन मोड को ऑन करने से कौन सी चीजें होती है आपकी वॉच में यहाँ पे बताया गया है। इसके बाद है सिस्टम, इसमें आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन, रिस्टार्ट करने के लिए, स्विच ऑफ करने के लिए और रिसेट करने के लिए। इसके बाद डाउनलोड ऐप, मतलब कि बोट क्रेस्ट ऐप को डाउनलोड करने के लिए क्यूआर कोड दिया गया जो हम पहले ही डाउनलोड कर चुके हैं, इसे स्कैन करने की जरूरत नहीं है। होम पेज पे अगर आप करोगे स्वाइप लेफ्ट तो आपको मिलेंगे अलग अलग शॉर्टकट, जैसे कि यहाँ पे है आज की एक्टिविटी, इसके बाद है हार्ट रेट को मेजर करने का ऑप्शन, एसपीओ मेजरमेंट, ये है स्लीप डेटा, तो आप कितना टाइम सोए, इसके अलावा आपके अलग अलग स्लीप स्टेजेस यहाँ पे शो करेंगे टाइम के साथ। आगे है म्यूजिक प्लेयर, टैप कीजिए प्ले करने के लिए। वॉल्यूम को आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो माइनस प्लस के साइन पे टैप करके, प्रीवियस, नेक्स्ट। अगर आपके फोन में म्यूजिक प्ले नहीं हो रहा है तो आपको म्यूजिक प्लेयर को ओपन करना है अपने फोन में, म्यूजिक को प्ले कीजिए, इसके बाद ये कंट्रोल काम करेगा। म्यूजिक जो है आपके फोन में ही प्ले होगा, म्यूजिक वॉच में प्ले नहीं होता। इसके बाद है वेदर इन्फो, तो अभी फिलहाल कितना है आज का मिनिमम मैक्सिमम, आज का सनराइज सनसेट टाइम और आने वाले अगले छह दिन का मैक्सिमम मिनिमम वेदर आप यहाँ पे देख पाओगे। इसके बाद है नोटिफिकेशन, आप यहाँ से रीड कर पाओगे। और ये है कॉलिंग का फीचर, मतलब कि कॉन्टैक्ट्स आपके जो हम देख चुके हैं पहले ही। अब बात करते हैं मेनू की, तो आपको बटन पे प्रेस करना है। ये है मेन मेनू कॉल जो हम देख चुके हैं। इसके बाद एक्टिविटी, जो भी ट्वेंटी एक्टिविटी आपने ऐड किया आपके ऐप में यहाँ पे शो करेंगी। अगर आपको इनमें से किसी को भी स्टार्ट करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है स्टार्ट करने के लिए, इस तरीके से टैप, तो यहाँ पे शो होगा आपका heart rate zone, heart rate real time, आपकी कैलोरी और आपका वर्कआउट टाइम। आप स्वाइप करके इस तरीके से म्यूजिक कंट्रोल को भी इनेबल कर पाओगे और स्वाइप करके इस तरीके से इसे पोस्ट कर पाओगे, रिज्यूम कर पाओगे और इसे इस तरीके से एंड भी कर पाओगे। अगर आप चाहते हो आपका वर्कआउट डेटा सेव हो तो आपको मिनिमम एक मिनट के लिए वर्कआउट करना है और जो भी आप वर्कआउट करोगे और डेटा अगर सेव होगा तो आपको शो करेगा यहाँ पे एक्टिविटी रिकॉर्ड में।
इसके बाद है heart rate, S P O two, sleep, breathing workout, camera control. तो अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपके फोन में ओपन होगा कैमरा, लेकिन उसके लिए आपको पहले ओपन करना पड़ेगा बोट क्रेस्ट ऐप को। उसके बाद आपको कैमरा कंट्रोल पे टैप करना है, फिर आपके फोन में ओपन होगा camera. While using the app पे टैप कीजिए, फिर आप टैप करके अपने फोन में फोटो कैप्चर कर पाओगे अपनी वॉच के जरिए। और आप जो टाइमर है उसे भी चेंज कर सकते हो। मान लेते हैं मैंने सेट किया है यहाँ पे तीन सेकंड का टाइमर, तो अब मैं टैप करूंगा, तीन सेकंड के टाइमर के बाद मेरे फोन में होगी फोटो कैप्चर इस तरीके से। वॉइस असिस्टेंट है, तो आपके फोन में अगर गूगल असिस्टेंट, सीरी या बिक्सबी है तो उसका यूज आप कर पाओगे। आपको टैप करना है, फिर से टैप कीजिए, how is the weather today.
Today in Surat, it is cloudy from 0000 hours to 1200 hours with a.
फिर है वेदर अलार्म, तो आप यहाँ पे मैक्सिमम पांच अलार्म को ऐड कर पाओगे। प्लस के साइन पे टैप कीजिए, टाइम सेट कीजिए, आवर मिनट, नेक्स्ट कीजिए, कौन से दिन को आपको अलार्म को प्ले करना है उन दिन को चूज कीजिए, ओके कीजिए। इस तरीके से आपको अलार्म को ऐड करना है। आप अलार्म को यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो, टैप करके उसे चेंज कर सकते हो। इतना ही नहीं, आप यहाँ से उसे रिमूव भी कर सकते हो। जब भी अलार्म का टाइम आएगा तब आपको मिलेगा अलार्म का रिमाइंडर आपकी वॉच में Vibration के साथ। इसके बाद रिमाइंडर्स, जो भी आपने रिमाइंडर ऐड किया आपके ऐप में यहाँ पे शो करेंगे। जैसे कि हमने ऐड किया है ड्रिंक वाटर का रिमाइंडर, तो यहाँ पे शो कर रहा है। फिर है stop watch, timer, flash light, आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो इस तरीके से वन टैप में। फिर है फाइंड फोन, तो आप इस फीचर के जरिए अपने फोन को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपने फोन को कहीं रख दिया है, आपको नहीं मिल रहा है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपके फोन में रिंग बजेगी इस तरीके से। स्टॉप करने के लिए बैक जाइए। अगर आपका फोन Silent Mode पे होता है फिर भी आपके फोन में रिंग बजेगी। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। दोस्तों तो ये था boat Ultima Chronos smartwatch का फुल सेटअप गाइड। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स ऐप पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।